हेलो फ्रेंड्स बेलकम बैक टू नील क्रियेशन आज हम इस कार्डिगन का सेकिंड वाला डिजाइन शेयर करने जा रहे हैं जो के एक फूल का डिजाइन है बहुत इजी है मैंने ये बीच वाले फंदे पे लगा लिया स्टिच मार कर उसके बाद मैं आपको इसका ग्राफ द गैप है एक एक ये नाइन फंदे तो हमारे ये हो गए बीच में ये 12 फंदे हैं फिर नाइन फंदों का ये फिर 12 फंदे इस तरीके से ये हमारा मैंने यहां पे जो ये मार कर लगा है इस वाले जो बीच वाला ये फोर्थ है इसका लगाया हुआ है उसके बाद मेरे साइड में फूर्फंदे बचेंगे तो डिजाइन मेंinação स्टार्ट करने जा रहे हूँ यह दिखें पहले फूर्फंदे में एड कलर से बना लूँगे कि फिर एक फंदा में वाइट का बना लूँगी इसमें ने दो बार इसलिए बनाया है क्योंकि कि इसमें कलर चेंज होगा सेवन फंदे रेड़ हो जाएंगे कि कि अ कि कि फिफ्ट कि यह सिक्स्थ और यह सेवन्थ कि यह सेवन फंदे बनाने के बाद एक फंदा हमारा वाइट आ जाएगा फिर मैं यह ट्वेल्व फंदे जो हैं बीच के यह कि रेड़ कलर से बना लूँगी दो तीन चार बीच में लपेटते हुए आओंगी क्योंकि गैप ज्यादा है नहीं तो फिर बड़स्ट हिचा जाएगा उससे खीचाब पड़ जाता है यह दिखिए दो चार चे आठ दस बारा अब हम वाइट से बना लेंगे एक फंदा फिर पांच फंद सौरी साथ फंदे यह देखिए हमारे यह तीन फंदे बनाने के बाद साथ फोर्थ जो बीच वाला फंदा है वह मारकर वाला आया है इससे हमारा डिजाइन बिल्कुल हाफ में पड़ जाएगा फोर फाइव सिक्स सेवन और यह वन फंदा वाइट फिर में 12 फंदों का करूंगी यह में कर लेती हूं 12 फंदों के बाद फिर से ऐसे ही आएगा एक साथ और एक यह दिखिए यह हमारे तीन पूल्ट हमने रख लिए है इधर भी फोर फंदे बचे इधर भी फोर है तो आजाएए नेक्स्ट रो में जो यह बीच में साथ फंदे हैं इनका फाइव रह जाएंगे और एक एक फंदा बढ़ जाएगा इस साइड यह देखिए पहले चार फंदे तो हमें आज़िटीज बून लेंगे इंजे चार फंदे तो हमारे स्टार्टिंग के आज़ि बीच का 12 फंदों का गैप है बनेगा मैं यह 12 फंदे बना लेती हूं यह 12 फंदे हमारे बन गए है अब हम वाइट में आ जाएंगे फिर से वाइट जो एक के इसकी साथ बीच वाले फंदों में से जो 7 फंदे थे उदर से बढ़ जाएगा यह 5 फंदे रह गए और यह 2 फंदे वाइट फिर 12 फंदे बनाने के बाद में जो यह तीसरा फूल है इसमें ऐसे ही करूंगी 2 फंदे बना दूंगी वाइट यह दिखिए यह तीनों फूलों पे हो गया है हमारा अब हम फिर से नेक्स्ट रो करेंगे स्टार्ट इसके स्टार्टिंग वले फंदे हो गया है अब इस रो में तीन हो जाएंगे बीच वाले वी तीन रह जाएंगे और यह दोनों फूल की कलिया है यह वी तीन तीन हो जाएंगी यह 12 फंदे एजिटीज बनेंगे यह देखे 12 फंदे बना लिए अब मेरे यह तीन तीन हो जाएंगे फिर से यह तीन रेड तीन और यह वाइट फिर से तीन हो जाएंगे ये तीन वाइट हो गए तो ये मैं बना लूँ 12, 3, 3, 3 तो ये कर लेती हूँ ये देखे थर्ड रो में हमारे ये तीन-तीन हो गए है और ये 12 के 12 फंदे वैसे ही रहे हैं अब ये तीन-तीन को हम 4-4 कर देंगे बीच का ये एक फंदा रह जाएगा आजाए फोर्थ रो पे फोर्थ रो में हम इन फंदो को बीच वाले फंदेजा साइड वाले ये होते हैं इनको कुछ नहीं करना है पहली फोर रोज में सेमी रहेंगे ये अब देखिए तीन फंदो को हम 4 बना लेंगे 4 वाइट एक रेड फिर से 4 वाइट कलर के हो जाएंगे अब हमारे जो 12 फंदे हैं 12 फंदों को मैं फिर से एस इटेज बना लूँगी और दोनों फूलों में ऐसे ही कर लूँगी 4 एक चार कर लूँगी ये ऐसे ही चलेगा इस वली रो में तो ये कर लेती हूँ फिर आगे आगे ये दिखिए ये 4 चार फंदे हो गए हैं अब हमारी ये लेक्स्ट वली कली बनेंगी तो ये चार फंदे जो इस साइड हैं पहले एक फंदा बना लूँ फिर 4 फंदे वाइट हो जाएंगे दिखिए ये 4 फंदे वाइट फिर एक रेड कलर का हो जाएगा त्री वाइट एक रेड त्री वाइट एक रेड हो जाएगा और फिर से फोर हमारे वाइट त्री फोर ये दिखिए ये जो हमारे ये चार-चार फंदे थे जो स्टार्टिंग वाइट थे उनको हमने एक रेड कर दिया है और बाकी तीन फंदे एज़िटीज रहेंगे और नेक्स्ट फोर फंदे अब ये कम हो जाएंगे क्योंकि चार फंदे इदर हो जाएंगे तो ये वीच वाले फोरी रह जाएंगे जो 12 फंदे थे हमारे वह वले ये चार फंदे मैंने इस रंग से बना लिये हैं फिर एक फंदे को रेड कर देंगे ये तीन वाइट इजी है वैसे तो डिजाइन थोड़ा सा बड़ा है बस है कुछ नहीं है बहुत ही इजी सा है सिंपल सी रोज हैं ये एक रेड हो जाएगा फिर से फोर वाइट इस तरीके से ये रोवी कंप्लीट हो जाएगी हमारी फिर फोर रेड हो जाएंगे जो बीच वाले बारां फंदे थे उनको भी हमने यूज कर लिया है अब उन पे चेंज हो गया पहले आज़िटीज बनाते गए थे तो ये में तीसरा फुल भी बना ले ये देखे ये हमारी रोव कंप्लीट हो गई है अब हम जैसे ये कलियों में इधर से फंदे कम होते गए है इधर से ये जैसे हमारे अब तीन से अवाली रो में टू रह जाएंगे फिर एक रह जाएगा तो चलिए नेक्स्ट रो में कि एक रहें हो जाएगा तो वाइट हो जाएंगे कि कि एक रहें हैं तो वाइट कि फिर से एक रहें है कि फोर वाइट है और बीच में जो यह हमारे red 4 थे दोनों तरफ से एक-एक बढ़ जाएगा हमारे तो यहां पर 6 हो जाएंगे यह देखिए यह 6 हो गए है तो फिर से यही repeat करेंगे 4 white एक रेड तो वाइट एक रेड और फिर से फोर वाइट हो जाएंगे यह तीसरे फूल को मैं स्किप कर दूँगी क्योंकि जैसे हमने यह दो फूल बनाई है बिल्कुल वैसे ही बनाएंगे यह शे हो जाएंगी बीच वाले तो इसी को हम यह देखिए इसी को हमने एक दो तीन चार फिर एक रेड एक वाइट एक रेड एक वाइट एक वाइट एक रेड और फोर वाइट इस तरीके से यह बना लिया है हमने यह इधर से कम होते जा रहे हैं और इधर वले इधर बढ़ रहे हैं तो बीच में जो शेफ अंदे थे हमारे रेड कलर से अब छोड़ी एक बढ़ा लेंगे हम दोनों तरफ ससे से से रखा कि अँगे है दीकिए इनधर से एक पन दा बढ़ा लेंगे को में यह पजराओ एकS bombing को और एक moit लूझ एक लिएaying अन्दक्रीज होता जाएगा एक लोग्त मत्युक्रिक्षिधों ही में बाइट लग्त मैं एक रेड फिर ये चार फंदे हमारे अब रेड हो जाएंगे सौरी नेक्स्ट एट फंदे रेड कलर से और ये मैं रोव कम्प्लीट कर लेती हूं आगे की रो में बढ़ते हैं हम ये मैं कम्प्लीट करके दिखाते हैं ये देखें ये तीसरा फूल भी हमारा पूरा हो गया है अब हम इस रो में आ जाएंगे ये चार हमारे वाइट हो जाएंगे एक रेड फिर वाइट रेड वाइट इस तरीके से ये हमारी फूर्थ है इसके बाद हमारे पूरा पैटरन जो है कलर चेंज हो जाएगा ये कलर चेंज होगा इसलिए मैंने दूसरे कलर से बनाया है चलि और हम वाइट बनाएंगे, एक रेड, एक वाइट, एक रेड, एक रेड, फोर वाइट, चार हमारे वाइट हो गए हैं, तो नेक्स्ट हमारे अब ये फंदे इंक्रीज हुए हैं, देखती हूँ कितने हुए हैं, ये बीच वाले चार, छे, आठ, शायद अब दस हो जाएंगे ये, दो, चार, छे, आठ, दस हो गए हैं, और ये चार फंदे हमारे इस साइड हो गए, फिर एक वाइट, एक रेड का जो हमारा चल रहा है, वही हो जाएगा, इसके वाद वाली रो में हमारा सारा पैट्रन ही च जाएंगे, जो वाइट है, वो रेड हो जाएंगे, तो ये मैं कर लेती हूँ, ये हमारे टू फूल हो गए है, ये देखिए, तो ये मैं रो कमप्लीट कर लेती हूँ, नेक्स टू में आते हैं, ये देखिए, ये हमारी रो कमप्लीट हो गई है, यहां तक आ गई हैं, तो इसके बाद हमारे जो रेड फंदे हैं उनको हम वाइट बना लेंगे जो वाइट है उनको रेड बना लेंगे पूरी रो इसी तरीके से होगी यह देखिए आप अच्छे से देख सकते हो बीच वाले फंदे भी यहां पर मैं नहीं ग्राफ पर बना पाई तो आपको बना के थ चोड़ा सा दिखा देती हूं तो यह दिखिए जो रेड फंदे हैं उनको हम वाइट बना लेंगे वाइट को पूरा रेड कर लेंगे यह दिखिए कोई चेंज नहीं है इसमें ज्यादा बस जो फंदा आपके सामने रेड आएगा उसे वाइट बना लेना जो वाइट आए डिजाइन ही हमारा रिवर्स चलेगा जैसे जैसे हमने यह दिखिए यह डिजाइन वापिश चलना मस असे नहीं सटार्ट हो जएगा यहांसे तो हैल्य मैर्यों माद आप वाइट को रेड बनाते हुए ये सारी कर लेती हूं कम्प्लीट फिर आगे दिखा ये देखिए ये पूरे डिजाइन को मैंने ये कर लिया है यहां तक कम्प्लीट इसके बाद आ जाए ये उल्टी रो में पहले हम इस साइड से कम करते हुए गए थे इस डिसाइन को अब इस चार फंदे रेड एक वाइट एक रेड एक वाइट एक रेड एक रेड एक वाइट फिर ये चार फंदे रेड कलर से हो जाएंगे और बीच के जो टैन फंदे थे वह अब एट रह जाएंगे तो पूरा पैटरन ये रिवर्सी चलेगा कुछी ज्यादा चेंज नहीं है ये एट फंदे रहा जाएंगे अब यह देखिए इसके बाद हमारे फोर फंदे हूंगे रैड कलर से एक रैड एक वाइट करेंगे इसके बाद एक वाइट एक रैड एक वाइट एक रैड एक रैड एक रैड एक वाइट फिर से फोर रैड नेक्स्ट हमारे एट फंदे वाइट फिर से यह फूल पे यही रिपीट होगा तो ये मैं तीसरे फूल को complete कर लेती हूं ये देखिए तीसरे फूल को complete कर लेती हूं फिर दिखाती हूं आगे अब आप दियान से देखिए इस वली रो में जब हमने red white red white के एक एक फंदे किये हैं तो जो वीच वला है जो ये वला था इसके बीच में जो red white है वो white के पास व यू पहले हम 3 पंदे bravin बना लेंगें कि फिर हमारे राड़ जाएंगे फ़ोर फंदे हम सburg 24 बनाने के बाद एक वाइट बना लेंगे जो यह वला रही अथा के साहथ अब यह बार यह जाएंगे पहले यह दीख के यह हमार कम होते गए पहले 4 से 3 दू एक रहगे थे अब 1 फंदे से 2 हो गए हैं तो नेक्स्ट रोज में 3 और 4 हो जाएंगे यह एक वाइट फिर से 2 रेड हो जाएंगे एक वाइट अब यह 4 फंदे रेड एक दो तीन चार अब वीच में यह 6 फंदे जो हैं आफ वाइट करें सिक्स फंदे वाइट बनाने के बाद इसी फूल के पैटरन को हम फिर से रिपीट करेंगे ये देखिए चार फंदे पहले रेड एक वाइट फिर दो हो जाएंगे यहां पे रेड बस यही थोड़ा सा ध्यान देने वाली बात है क्योंकि जब रिवर्स जाता है डिजाइन तो इस डिसाइन पर तो यह शेफ फंदे वाइट बनाने के बाद में थर्ड फूल भी कंप्लीट कर लेती हूं फिर आगे आपको नेक्स्ट रो दिखाती हूं यह दिखिए यह थर्ड फूल भी हमारा हो गया कंप्लीट तो यह अब यह पत्ती वाला लास्ट रह गया है हमारा जो हमारी जाएगी साइड में तो यह मैं एक और यह दो दो फंदे मैंने वाइट बना लिये फिरसे यह चार फंदे एक वाइट और यह तीन उपंदे रहे जाएगे आप को मैं ग्राफ को अलग से दिखा दूंगी लास्ट में स्क्रीन शॉट आप ले लिना पूरे की रख दूंगी आप फोटो ले सकते हो यह तीन फंदे हमारे रेड एक वाइट फिर से फोर फोर रेड फोर वाइट यहां पर आ गए हम जैसे यह फोर फोर फंदे रह गए थे विल्कुल उसी तरीके से यहां पर फोर फोर रह गए हैं ग्राफ से थोड़ा सा आपके लिए बनाना इजी हो जाता है इसलिए मैं ग्राफ भी साथ में क्रियेट कर लेती हूँ ताकि आपको इजी रहे फिर यह देखिए एक तीन फंदे रेड एक वाइट तीन रेड एक वाइट और यह फोर फंदे रेड कलर से थर्ड फूल में मैं इसी तरीके से बना लूँगी यह 6 फंदे आ जाएंगे हमारे नेक्स्ट यह दिखिए तो अब हमारा यह 4-4 फंदो वाला कलियों वाला तो चला ही जाए यह दिखिए यह रोग कम्प्लीट हो चुकी है हमारी तो इसके बाद हम यह 4-4 फंदों का जो है पहले स्टार्टिंग में 12 फंदे हमने छोड़े थे उसी तरीके से 12 फंदों को हम बीचवनों को कुछ नहीं करेंगे और इस वले डिजाइन में ही जस्ट कम ज्यादा होंगी तो जैसे पहले पहले दो तो हमारे वाइट है इनको तो हम एस इट इस बना लेंगे वाइट जब इसके बाद 12 फंदे हमारे वाइट कलर से हो जाएंगी अब जब हमारा रे कलर से बना रहे थे तो अब हमारा वाइट का आ गया है उपर तो रिवर्स हुआ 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 जब से डिजाइन तब से तो इसको हम वाइट बना लेंगे यह दिखिए यह अब हमारे 12 फंदे वाइट होगे 4 4 अरे 4 रेड हो जाएंगे एक वाइट फिर से 4 रेड एक दो तीन चार बारा फंदे अब फिर से वाइट और थर्ड फूल में फिर से 4 एक चार का कर लेते हैं यह दिखिए यह 4 एक चार और 12 रह गए हमारे तो इसमें अब हमने क्या करना है पहले हम वाइट बना लेंगे ग्राफ को एक वर में साइड में कर देते हूं क्योंकि यह अब 3 2 1 का जो स्टार्टिंग का था वो ही है एजी है मैं आपको वैसे बाद में इसका स्क्रीन शॉट लेने के लिए रख दूंग यह दिखिए पहले वाइट फंदे जो हमारे जितने हैं रेड तक आ जाएंगे अब रेड जो फोर थे तीन रह जाएंगे यह तीन रह गए नेक्स्ट वाइट भी तीन हो गए रेड भी तीन हो गए और बीच के जो बारा फंदे हमारे हैं वाइट कलर से उनको हम कोई चेंज नहीं करेंगे उनको एज़ट इस बना लेते हैं यहाँ पे मैं तीन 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 का करते हुए दूसरे दोनों फूलों में भी कर लेती हूँ यह देखिए यह तीन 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 का ह आजा यह नेक्स टो स्टार्ट कर लेते हैं यह देखिए जो अब यह रेड तीन थे उनको हम पहले दो बना लेंगे फिर पांच फंदे हमारे वाइट हो जाएंगे दो तीन चार पांच दो रेड जाएंगे इसी तरीके से मैं दोनों दूसरे फूल भी बना लेती हूं दो दो रह गए हैं यह कर लेती हूं यह दिखिए यह दो दो हो गया है आजाए लास्ट्रो में हमारी लास्ट्रो रह गई है लास्ट रो में हम पहले यह वले फंदे तो एज़टी बना लेंगे जो हमारे टूटू फंदे रह गए हैं रेड़ अब उनको हम एक-एक बना लेंगे यह दिखिए यह ऐसे बनाते हुए एक फंदा रह जाएगा एक रेड़ हो जाएगा और बीच में यह साथ फंदे हमारे वाइट दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, साथ फंदे बनाने के बाद एक रेड़ और दोनों फूलों में मैं आगे भी यही कर लेती हूँ यह देखिए यह दिजाइन हमारा यहां पे कंप्लेट हो गया है आपको मैं दूसरे पार्ट में भी दिखा देती हूँ कि यह कैसे लगता है इसमें तीन फूल आहे हैं फ्रंट और बैक में यह देखिए हमारे पांच-पांच फूल आएंगे दोनों साइड वाले थोड़े आएंगे चार ही आएंगे पूरे तो यह देखिए इसके बाद मैंने यह 10 रोज निकालने के बाद यह वली बेल वली ड और ऐसी वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब जुरूर कीजिए थैंक यू